हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सहजन के फूल की एकदम नई सी रेसिपी जिसे आपने कभी भी बना के नहीं खाया होगा। तो एक बार आप इस मेरे तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। सहजन की फूल की सब्ज़ी या फिर पकौड़े बहुत बनाकर खाए होंगे, लेकिन आज मैं एकदम नए तरीके से यूनिक सी पेन केक बनाने जा रही हूँ, जो कि आपने आज से पहले कभी नहीं ना तो बनाया होगा ना तो खाया होगा। तो एक बार आप इस हेल्दी सी सौ गुणों से भरपूर ये हेल्दी वाला नाश्ता को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको ज़रा सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। तो चलते हैं फ्रेंड्स इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे 250 ग्राम सहजन के फूल ले लिए हैं। इसे इंग्लिश में ड्रम स्टिक का फूल भी कहते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है। तो फ्रेंड्स, अब हम सहजन को इस प्लेट में पलट लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे 250 ग्राम सहजन के फूल ले लिए हैं और इसका जो डंठल होता है इसे हम निकाल देंगे। हमें सिर्फ इसका फूल चाहिए। अगर आप फ्रेंड्स इस डंठल को बनाएंगे तो फ्रेंड्स इसे बनाने से इसमें कड़वाहट आ जाएगा। तो आपको सिर्फ फूल को बनाना है और डंठल को हटा देना है। हमें इस तरीके से डंठल को हटा लेना है और जो भी इसमें खराब फूल होगा उसे हम छांट के निकाल लेंगे। हमें सिर्फ सफ़ेद फूल चाहिए। ये जो काले काले से सूखे फूल है इसे हम हटा लेंगे और हमें यहाँ पे एकदम फ्रेश फूल चाहिए। फ्रेंड्स, हम यहाँ पे डंठल से इस तरीके से सारे फूल को निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हो हमने यहाँ पे सहजन के फूल को इस तरीके से बना के तैयार कर लिया है। इसका सारा डंठल हमने अलग कर लिया है। तो फ्रेंड्स, इसे हमने तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो के साफ कर लिया है। हम चलते हैं गैस की तरफ इसे बॉईल करने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पानी ले लिया है। तो फ्रेंड्स, इसे हम स्टीम करके बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे पानी ले लिया है। पानी में हम इस फूल को डालेंगे और इसे हम बॉईल कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। इसे बॉईल करके बनाने से फ्रेंड्स इसमें कड़वाहट नहीं आता है। तो अब हम हल्दी और नमक को इसमें मिक्स करके इसे हम बॉईल करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे हमने सात से आठ मिनट के लिए बॉईल कर लिया है। तो ये फूल एकदम अच्छी तरह से बॉईल हो गया है। तो इसे अब हम छान के निकाल लेंगे पानी से। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो कप चावल का आटा ले लिया है और इसमें हम दो टेबलस्पून जितना बेसन डालेंगे। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन ले लिया है। अजवाइन को हम इस तरीके से मसल के डालेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे बेसन का यूज किया है तो ये डाइजेशन में अच्छा होता है। और हमने यहाँ पे एक टेबलस्पून जितना अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को इस तरीके से कूट के ले लिया है। और फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती ऐड करेंगे। और हमने यहाँ पे दो उबला हुआ आलू को ले लिया है, इसे ग्रेट करके।
और इसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा हमने लाल मिर्च पाउडर ले लिया है। आप तीखा अपने पसंद का कम ज़्यादा कर सकते हो। और फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ले लिया है और स्वाद अनुसार हमने यहाँ पे नमक ले लिया है। और फ्रेंड्स, हमने जो फूल को बॉईल किया था उसे ले लिया है। तो हमने इसे इस तरीके से छान लिया है ताकि इसका सारा पानी निकल सके। तो यहाँ पे सारा पानी निकल गया है। अब हम इसे इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसे हम हाथों से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे आटा भी यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसमें अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे गूँथेंगे। तो हमने यहाँ पे लगभग एक गिलास पानी डाल दिया है। अब हम इसे एक गाढ़ा सा घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सभी चीज़ों को एकदम अच्छी तरह से फेंट लिया है। इसे मैं थोड़ा सा और पतला करूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। तो इसमें मैं आधा गिलास से थोड़ा सा कम पानी और डालूँगी। तो फ्रेंड्स, इस नाश्ते को हम डायरेक्ट भी बना सकते हैं, लेकिन इसे हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो इसका थिकनेस इस तरीके से होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तवा गर्म हो गया है। अब हम इसमें हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। और फ्रेंड्स, जो हमने बैटर तैयार किया है उसे ले लेना है। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा चम्मच हमने बैटर ले लिया है। हम इस तरीके से तवे में डालेंगे और इसे हम इस तरीके से फैलाएँगे। तो फ्रेंड्स, इसे आप बहुत ज़्यादा मोटा ना करें, आप इसे इसी तरह से फैला लें। और उसके बाद हम स्पैचुला से इसे इस तरीके से एक जैसा शेप दे देंगे, इसे हम गोल कर देंगे। तो ये दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा। और फ्लेम को हम यहाँ पे लो मीडियम पे रखेंगे। और अब हम इसे कवर करके नीचे से पका लेंगे। उसके बाद इसे हम पलटेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ऊपर से देख सकते हो ये ड्राई ड्राई हो गया है। तो हम ऊपर से इसमें ऑयल लगा लेंगे इस तरीके से और नीचे भी थोड़ा हल्का सा लगा लेंगे। अब हम इसे पलट के दूसरी साइड से पकाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो नीचे के साइड से एकदम क्रिस्पी पका है।
और इसे हम स्पैचुला से इस तरीके से दबा दबा के पका लेंगे। यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, एकदम हेल्दी और टेस्टी नई तरीके का सहजन का फूल का नाश्ता बनके तैयार हो। अगर आपको मेरी रेसिपी यहाँ पे अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स, इसे हम उलट पलट के एकदम अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड, ये पैनकेक दूसरे साइड से भी एकदम अच्छी तरह से पक गई है। तो फ्रेंड्स, हम दूसरा भी इसी तरह से बना के तैयार करेंगे। इसमें हम हल्का सा ऑयल लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं ये पैनकेक कितना सॉफ्ट बनके तैयार हुआ है। जितना ये सॉफ्ट बनके तैयार हुआ है फ्रेंड्स, खाने में भी ये पैनकेक बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे बिना सब्जी के भी खा सकते हैं। तो देख सकते हो ये कितना सॉफ्ट बनके तैयार हुआ है। तो इसे आप किसी भी चटनी या फिर सॉस के साथ भी खा सकते हो और इसे आप झटपट से बच्चों के टिफ़िन में भी बना के दे सकते हो। तो मेरी आज की रेसिपी अगर पसंद आई हो फ्रेंड तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इसी तरह मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेके आते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।